नमस्कार दोस्तों, देश का प्रधानमंत्री अगर अपने चुनावी भाषणों में लगातार झूठ बोल रहा हो, देश का प्रधानमंत्री अगर देश की 20 करोड़ आबादी को घुसपैठिया कह रहा हो, देश का प्रधानमंत्री अगर पहले दौर के चुनाव के बाद से देश की बड़ी आबादी को टारगेट करने के लिए झूठ का सहारा ले रहा हो, देश का प्रधानमंत्री अगर चुनावी सभा में पूर्व प्रधानमंत्री manmohan_singh के एक बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहा हो, देश का प्रधानमंत्री अगर एक धर्म का नाम लेकर करोड़ों लोगों के प्रति अपने नफरत का इजहार कर रहा हो, देश का प्रधानमंत्री अगर मुसलमानों के प्रति अपने नफरत का इजहार करते हुए सारी मर्यादाएं तोड़ रहा हो, 10 साल तक देश पर राज करने वाला प्रधानमंत्री अगर चुनाव के वक्त देश का ध्यान जरूरी मुद्दों से भटकाकर आपको हिंदू मुसलमान में उलझाना चाहता हो, तो समझिए कि वो प्रधानमंत्री चुनावी नतीजों से कितना डरा हुआ है। यह एक डरे हुए प्रधानमंत्री का बयान है। पहले दौर की वोटिंग में मतदान में गिरावट के बाद एक सहमे हुए और एक बेचैन प्रधानमंत्री का बयान है। यह 56 इंच के सीने के भीतर समाया डर ही है कि चुनाव शुरू होने के पहले मोदी ने कांग्रेस के घोषणा पत्र की तुलना मुस्लिम लीग से कर दी। आगे बढ़े तो मटन, मछली और मुगल पर आए और पहले दौर के चुनाव में खतरे की घंटी सुनी तो अपने असली रंग पर आ गए। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास जैसे जुमले में खुद ही पलीता लगाया और मुसलमान का नाम लेकर वो सब कहने लगे जो प्रधानमंत्री पद की गरिमा को तार-तार करने के लिए काफी है। झूठ के साथ नफरत की मिलावट करके पीएम मोदी ने वो बयान दिया है जिसके लिए उनके खिलाफ चुनाव आयोग को कार्रवाई करनी चाहिए, लेकिन आयोग ऐसी कोई गुस्ताखी करेगा नहीं। प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए किसी शख्स से अपने भाषण में गरिमा और मर्यादा की उम्मीद की जाती है, लेकिन अगर वो प्रधानमंत्री मोदी हैं तो उनसे यह उम्मीद आपको छोड़ देनी चाहिए। पीएम मोदी ये बात बार-बार साबित करते हैं। राजस्थान में कल दिए अपने भाषण में पीएम मोदी ने एक बार फिर यह साबित किया कि उनसे किसी तरह की मर्यादा की उम्मीद आप मत रखिए। हो सकता है मोदी के कल के भाषण की क्लिप आपके व्हाट्सएप पर पहुंच चुकी होगी, आपके फैमिली ग्रुप में वो क्लिप पहुंच चुकी होगी। आप अपने घरों में, दफ्तरों में, पार्कों में और गली मोहल्लों में मोदी के इस बयान की चर्चा कर रहे होंगे। यही उनका मकसद है कि झूठ और नफरत का डोज आप तक पहुंचती रहे और आप नफरत के नशे में झूठ को सच मानकर मोदी पर आंख मूंद कर भरोसा करते रहे और वोट देते समय मोदी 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 करते हुए पोलिंग बूथ पर पहुंच जाएं। मोदी यही तो चाहते हैं कि बेरोजगारी, महंगाई से लेकर 10 साल की नाकामियों के लिस्ट उनके चुनावी एजेंडे के सामने दम तोड़ दे और हिंदू मुसलमान के नाम पर देश में ध्रुवीकरण हो जाए। अब जरा सिलसिलेवार ढंग से सुनिए कि पीएम मोदी ने कहा क्या है और जो कहा है उसके पीछे झूठ और नफरत के अलावा क्या है। मोदी कल राजस्थान के बांसवाड़ा में थे। आपको पता ही होगा कि राजस्थान समेत तमाम राज्यों में वोटिंग प्रतिशत कम हुआ है। bjp में इसको लेकर जबरदस्त बेचैनी है। bjp और संघ में ऊपर से नीचे तक खलबली मची है। आखिर हुआ क्या?
पिछले चुनाव में राजस्थान में 25 सीटों में से 24 सीटें जीतने वाली bjp इस बार कई सीटों पर झटके लगने से डरी हुई है। पहले दौर की वोटिंग के बाद दूसरे राज्यों से भी ऐसी खबरें आ रही। यही वजह है कि मोदी जी ने सबका साथ सबका विश्वास का नकाब उतार फेंका खुद ही, और मुसलमानों को टारगेट करते हुए वो सब कह बैठे जो किसी प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देता। सुनिए जरा उनके विवादित भाषण का एक हिस्सा पहले आपको सुनाता हूं और फिर दूसरे हिस्से का भी पोस्टमार्टम। पहले पहला हिस्सा।
देंगे। और पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है ये?
प्रधानमंत्री मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री manmohan_singh के एक बयान में झूठ और नफरत की मिलावट करते हुए जो कहा वो बहुत संगीन है, निंदनीय है और चुनाव आयोग के संज्ञान लेने लायक अपराध है। मोदी के इस भाषण में हर वाक्य आपत्तिजनक है, झूठ है, फेक है, नफरत है और टारगेट पर मुसलमान है, ये कहने की जरूरत नहीं। एक एक करके समझिए। पहली बात तो ये कि पूर्व प्रधानमंत्री manmohan_singh ने कभी ऐसा नहीं कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। क्या कहा था manmohan_singh ने, यह हम आपको आगे बताते हैं। लेकिन मोदी ने न सिर्फ manmohan_singh के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, बल्कि देश के मुसलमानों को एक तरह से घुसपैठिया कह दिया। ये 20 करोड़ लोग पीएम मोदी के लिए घुसपैठिया हैं, जो इस देश में सदियों से रहते आए हैं, जिन्होंने इस देश की आजादी के लिए कुर्बानियां दी है, शहादत दी है, जिनका खून इस देश की मिट्टी में मिला हुआ है, जिनकी पुश्तें इस देश में पली बढ़ी और बाबा साहब अंबेडकर के बनाए संविधान ने जिन्हें बराबरी का दर्जा दिया है, उन्हें अगर देश का पीएम घुसपैठिया कह दे तो समझिए सत्ता के शीर्ष पर बैठे सबसे ताकतवर सत्ताधीश की सोच में एक धर्म के लिए कितनी नफरत भरी है। मोदी ने देश के मुसलमानों की पहचान ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले के तौर पर की है, जबकि प्रजनन दर इस बात की गवाही देते हैं कि मुसलमानों में प्रजनन दर की लगातार गिरावट हुई है। जरा सोचिए, जो आदमी लफाजी के लिए अपने भाषणों में 140 करोड़ लोगों को अपना परिवार कहता हो, और वो आदमी 20 करोड़ की आबादी के लिए घुसपैठिए और ज्यादा बच्चे पैदा करने वाली जमात कह रहा है, और वो आदमी इस देश का पीएम है, विश्वगुरु बनने की तमन्ना रखता है। अब जरा सुनिए कि दिसंबर 2006 में राष्ट्रीय एकता परिषद की बैठक में तब के प्रधानमंत्री manmohan_singh ने क्या कहा था। manmohan_singh के इस भाषण के तत्काल बाद से ही bjp ने उनके कहे को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश की, अपना एजेंडा घुसेरा।
manmohan_singh के इस भाषण के बाद जब bjp ने झूठ फैलाकर बवाल किया तो पीएमओ ने बाकायदा उनके बयान का एक-एक शब्द जारी करके दूध का दूध पानी का पानी कर दिया था। लेकिन जिनके फितरत नफरत और झूठ की बुनियाद पर अपनी सत्ता की इमारत खड़ी करने की हो, उनसे और उम्मीद ही क्या कर सकते हैं। मोदी ने 18 साल बाद एक बार फिर उसी बयान से अर्थ का अनर्थ निकालकर आपके सामने पेश कर दिया है। manmohan_singh के बयान का यह वीडियो और अनुवाद लल्लन टॉप चैनल के हवाले से देखिए। डिजिटल प्लेटफॉर्म में बाकायदा उनका वीडियो वायरल हो रहा है।
Believe our collective priorities are clear. Agriculture, irrigation and water resources, health, education, critical investment in rural infrastructure, and the essential public investment needs of general infrastructure, along with programs for the uplift of scheduled castes, scheduled tribes, other backward classes, minorities, and women and children. The component plans for scheduled castes and scheduled tribes will need to be revitalized. We will have to devise innovative plans to ensure that minorities, particularly the Muslim minority, are empowered to share equitably in the fruits of development. They must, they must have the first claim on our resources.
manmohan_singh ने अंग्रेजी में जो कहा था उसका सीधा-सीधा हिंदी अनुवाद कुछ इस तरह से है। मेरा मानना है कि सामूहिक प्राथमिकताएं क्लियर हैं। कृषि, सिंचाई, जल संसाधन, स्वास्थ्य, शिक्षा, ग्रामीण बुनियादी ढांचे में जरूरी निवेश और सामान्य बुनियादी ढांचे के लिए आवश्यक सार्वजनिक निवेश की जरूरत है। साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्गों के लोग, इनके उत्थान के लिए कार्यक्रम, अल्पसंख्यकों, महिलाओं और बच्चों के लिए कार्यक्रम, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए योजनाओं को पुनर्जीवित करने की जरूरत है। ये manmohan_singh ने कहा था। हमें नई योजनाएं लाकर यह सुनिश्चित करना होगा कि अल्पसंख्यकों का और खासकर मुस्लिमों का भी उत्थान हो सके, विकास का फायदा मिल सके। इन सभी का गौर करिए, इन सभी का संसाधनों पर पहला दावा है। केंद्र के पास बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं और ओवरऑल संसाधनों की उपलब्धता में सबकी जरूरतों का समावेश करना होगा। साफ है, manmohan_singh ने एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यकों की बात की थी, इन सब के उत्थान की बात की थी। देश के संसाधनों पर पहला दावा इन सभी का है, ऐसा manmohan_singh ने कहा था। लेकिन bjp ने manmohan_singh के इस बयान का इस्तेमाल सैकड़ों बार इसी तरह से किया जैसे कल प्रधानमंत्री मोदी ने किया। मोदी ने एससी, एसटी और पिछड़ों की बात हटाकर सिर्फ मुसलमानों का जिक्र कर दिया। PM पद पर बैठे मोदी अगर पूर्ववर्ती PM के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहे हैं तो इसका मतलब आप समझ लीजिए। 10 साल में अगर मोदी ने इतना ही काम किया होता और अपने किए पर मोदी को इतना ही भरोसा होता तो आज यह नौबत आती क्या? मोदी और उनकी पार्टी के लिए आखिरी हथियार यही है कि चुनाव को hindumuslim की तरफ मोड़ दो।
कांग्रेस के मैनिफेस्टो को लेकर एक झूठ मोदी पहले ही बोल चुके हैं, जब मुस्लिम लीग से उसकी तुलना कर चुके हैं। जिस मैनिफेस्टो में मुस्लिम लीग का जिक्र तक नहीं था, उस मैनिफेस्टो को लेकर कांग्रेस ने, कांग्रेस के उस मैनिफेस्टो को लेकर मोदी मुस्लिम लीग ले आए। और कल राजस्थान में क्या कहा वो भी सुन लीजिए।
ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे, उसकी जड़ती करेंगे, जानकारी लेंगे और फिर उस संपत्ति को बांट देंगे और उनको बांटेंगे जिनको मनमोहन सिंह जी की सरकार ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। भाइयों बहनों, ये अर्बन नक्सल की सोच, मेरी माताओं बहनों, ये आपका मंगलसूत्र भी बचने नहीं देंगे, यहां तक जाएंगे। मैं।
पीएम मोदी ने पहले तो पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के बयान को झूठ को लेकर झूठ बोला, फिर उसमें एक नया एंगल जोड़ दिया। मोदी ने कह दिया कि कांग्रेस के मैनिफेस्टो में कहा गया है कि माताओं बहनों के सोने का हिसाब करेंगे और उस संपत्ति को मुसलमानों में बांट देंगे, मंगलसूत्र तक बचने नहीं देंगे। मतलब कुछ भी बोल रहे हैं। कहां मनमोहन सिंह का वो बयान जिसमें झूठ का तड़का लगाकर पेश किया जा रहा है, कहां कांग्रेस का मैनिफेस्टो जिसमें कहीं भी माताओं बहनों की संपत्ति को लेकर ऐसी बात नहीं कही गई है, और कहां मंगलसूत्र तक छीनने की बात। मुसलमानों के प्रति देश की हिंदू आबादी को नफरत का डोज देने के लिए एक प्रधानमंत्री कहां तक जा सकता है, सोचिए जरा। मोदी के इस बयान का जवाब कांग्रेस के सुप्रिया श्रीनेत जो प्रवक्ता है उन्होंने अपने ढंग से दिया है, उन्हें भी सुना जाना चाहिए।
Narendra Modi जी, जिस दिन से चुनाव शुरू हुआ है आपको सिर्फ हिंदू, मुसलमान, मुस्लिम लीग, मुगल रूल, मीट, मुर्गा, मछली यही सब दिख रहा है। और हमने भी ठान ली है कि चुनाव तो इस बार बेरोजगारी, महंगाई, किसानों के हक, श्रमिकों के लिए न्याय, औरतों की सुरक्षा, हाशिए पर लोगों के हक का जो हनन हो रहा है उसी पर होगा और हम उसी पर टिके हुए हैं। लेकिन आप एक भी मुद्दे की बात नहीं करना चाहते आज। लेकिन आपने जो कहा है ना, आपने मर्यादा की वो सीमा लांघी है जो पाप है। मंगलसूत्र पे आपने बोला है, आपकी हिम्मत कैसे हुई मंगलसूत्र पर बोलने की? आपने कहा कि कांग्रेस के मैनिफेस्टो में लिखा है कि आपका मंगलसूत्र भी वो लोगों में बांट देंगे। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में मैं चुनौती से आपसे कहती हूं, ऐसी कहां पर कौन सा मैनिफेस्टो आप पढ़ रहे हैं जिसमें ऐसी बात लिखी है? कहां लिखा है कि हम लोगों की संपत्ति लेकर बांट देंगे? किस तरह की बौखलाहट है ये कि आप निरंतर झूठ बोल रहे हैं। एक संप्रदाय को लेकर झूठ बोलते हैं, हमारे मैनिफेस्टो को लेकर झूठ बोलते हैं, अब इतने बेतुके झूठ बोलने लगे हैं कि लोगों को आपके मानसिक संतुलन पर सवाल उठाना पड़ रहा है। असलियत यह है कि आपको मंगलसूत्र का नाम नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि एक औरत जब मंगलसूत्र पहनती है ना तो वो जन्म जन्मांतर के लिए दाम्पत्य के उस सूत्र में बंध जाती है जिसका सबसे पवित्र, सबसे पावन प्रतीक मंगलसूत्र होता है। इस देश के करोड़ों लोग पूरी निष्ठा से, पूरी ईमानदारी से दाम्पत्य के सूत्र को, दाम्पत्य के संबंध को निभाते हैं। आपको मंगलसूत्र पर इतनी घटिया गंदी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी कि हम औरतों का मंगलसूत्र लेकर लोगों में बांट देंगे। ये सिर्फ एक जेवर, एक गहना नहीं होता है, ये दाम्पत्य का वो प्रतीक है जो औरत धारण करती है और पूरी निष्ठा से उस धर्म को निभाती है। आप भले इसको ना समझिए, लेकिन इस देश के करोड़ों महिलाओं का, करोड़ों ब्याहताओं का आपने आज घोर अपमान किया है और आपको माफी मांगनी चाहिए। अपने 10 साल के शासनकाल में आपने किसानों का, श्रमिकों का, युवाओं के खिलाफ, महिलाओं के खिलाफ, हाशिए पर रहे लोगों के खिलाफ जो षड्यंत्र किया है, अब उसके अंत का वक्त आ गया और चुन चुन कर वोट के माध्यम से आपसे हिसाब लिया जाएगा।
सुप्रिया श्रीनेत के अलावा कांग्रेस के सारे लीडर, राहुल गांधी से लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे तक तमाम नेता कल प्रधानमंत्री के बयान पर ऐतराज जता चुके हैं और बहुत सारे लोगों का मानना है कि सीधे सीधे मुसलमानों के खिलाफ एक तरह से हेट स्पीच है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल Twitter पर लिखा देर रात को कि आज मोदी के बौखलाहट भरे भाषण से दिखा कि प्रथम चरण के नतीजों में इंडिया जीत रहा है। मोदी जी ने जो कहा वो हेट स्पीच तो है ही, ध्यान भटकाने की एक सोची समझी चाल है। प्रधानमंत्री ने आज वही किया जो उन्हें संघ के संस्कारों से मिला है। सत्ता के लिए झूठ बोलना, बातों का अनर्गल संदर्भ बनाकर विरोधियों पर झूठे आरोप मढ़ना, ये संघ और भाजपा की प्रशिक्षण की खासियत है। देश की 140 करोड़ जनता अब इस झूठ के झांसे में नहीं आने वाली है। हमारा घोषणा पत्र हर एक भारतीय के लिए है, सबकी बराबरी की बात करता है, सबके लिए न्याय की बात करता है। कांग्रेस का न्याय पत्र सच की बुनियाद पर टिका और लगता है। गोबेल्स रूपी तानाशाह की कुर्सी अब डगमगा रही है। भारत के इतिहास में किसी प्रधानमंत्री ने अपने पद की गरिमा को इतना नहीं गिराया जितना मोदी जी ने गिराया। कल मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा और कल ही राहुल गांधी ने भी अपने बयान में मोदी जी के इस, मतलब Twitter पर मोदी के इस बयान का ऐतराज किया, जिसमें राहुल गांधी ने कहा, पहले दौर के मतदान में निराशा हाथ लगने के बाद Narendra Modi के झूठ का स्तर इतना गिर गया है कि घबराकर अब जनता को मुद्दों से भटकाना चाहते हैं। कांग्रेस के क्रांतिकारी मैनिफेस्टो को मिल रहे अपार समर्थन के रुझान आने शुरू हो गए हैं। देश अब अपने मुद्दों पर वोट करेगा, अपने रोजगार और परिवार और अपने भविष्य के लिए वोट करेगा, भारत भटकेगा नहीं। ये राहुल गांधी ने कहा। और बहुत सारे लोग, ज्यादातर लोग जो संविधान में, कायदे कानून में, चुनावी आचार संहिता में यकीन रखते हैं और सर्वधर्म समभाव की मानसिकता वाले लोग हैं, उन्हें लग रहा है कि प्रधानमंत्री पद पर बैठे हुए प्रधानमंत्री पद पर बैठे हुए Narendra Modi ने जिस तरह से मुसलमानों को टारगेट किया या कांग्रेस को मुस्लिम परस्त बनाने के लिए जिस तरह का बयान दिया, जिस तरह से मुसलमानों को पूरी आबादी को एक तरह से उन्होंने घुसपैठिया कह दिया और ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले कह दिए, ये इस बात की तस्दीक करता है कि पूरी bjp की राजनीति किस तरह की। और उसके बाद अगर इस तरह का बयान जो बहुत सारे लोगों के मुताबिक सीधे सीधे हेट स्पीच है, इस तरह के का बयान अगर प्रधानमंत्री देते हैं तो क्या चुनाव आयोग में दम है, हिम्मत है कि प्रधानमंत्री मोदी को नोटिस भेजे और कहे ये झूठ के साथ साथ आप नफरती बयान क्यों दे रहे हैं? न सिर्फ इसमें झूठ है बल्कि नफरती बयान है। एक प्रधानमंत्री जो manmohan_singh, जो जिनके 18 साल पुराने बयान में जो बात नहीं कही गई है उसको आप संदर्भ से काटकर गलत ढंग से प्रधानमंत्री रहते हुए आप बयान दे रहे हैं, जो पीएमओ के उस वेबसाइट पर आज भी मौजूद है जो पीएमओ प्रधानमंत्री मोदी के अधीन है। और दूसरी तरफ मुसलमानों को टारगेट करते हुए सीधा नाम लेकर घुसपैठिया कहना। बहुत सारे लोग Twitter पर लिख रहे हैं जो मुस्लिम समाज के लोग हैं। मैं अतिया जैदी जो एक इतिहासकार हैं, इरफान हबीब उनकी पत्नी है, एकेडमिशियन है, उन्होंने जो लिखा मैं चाहता हूं उनकी भावनाओं को आप समझिए। मैं तो भावुक हो गया अतिया जैदी को पढ़कर। उन्होंने कुछ लोगों को टैग भी किया है और लिखा है। अतिया जैदी ने, चूंकि मुस्लिम जो, जो भी अगर एक उस समाज का जुड़ा है उसकी तकलीफ का अंदाज़ा शायद bjp नेताओं को होता नहीं है, इसलिए इस तरह की बात प्रधानमंत्री पद पर बैठा आदमी भी करता है। और भाषण में 140 करोड़ मेरा परिवार, 140 करोड़ मेरा परिवार, पूरा देश मेरा परिवार, हर भारतीय मेरा परिवार। और इसी भारत में तो 20 करोड़ वो लोग भी रहते हैं। मैंने पहले भी वीडियो में विस्तार से बताया, ये छद्म है, ये लफाजी है, ये जुमला है, ये धोखा है। अतिया जैदी ने लिखा, Why does my PM hate me so? मेरे प्रधानमंत्री मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हैं? सही बात है, क्योंकि वो उसी जमात, उसी धर्म, उसी कौम से हैं जिस कौम को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने कह दिया घुसपैठिए ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले हैं। अतिया जैदी ने लिखा, my grandparents played their small roles in the freedom movement. मेरे ग्रैंड पेरेंट्स में ने फ्रीडम मूवमेंट में, आज़ादी की लड़ाई में अपनी छोटी सी भूमिका निभाई थी। My father served the RBI, set up NABARD, contributed to the economy. मेरे पिता ने आरबीआई के लिए काम किया, नाबार्ड के सेटअप में भूमिका निभाई, निभाई और भारत की इकोनॉमी में अपना कंट्रीब्यूशन दिया। I as an educationist work for the future of our country. मैं एक शिक्षाविद के तौर पर देश के लिए काम करती हूँ, देश के भविष्य के लिए काम करती हूँ। I have two children, I have brought them up as proud Indians. मेरे दो बच्चे हैं और मैंने एक गर्व वाले भारतीय की तरह उन्हें उनकी अपब्रिंगिंग की है। उन्होंने चार लोगों को टैग किया है। अ, अतिया जैदी को मैं आपा बोलता हूं, और उनकी ये लाइन पढ़कर कि will anyone tell me what wrong have I done, क्या कोई मुझे बता सकता है कि मैंने गलती क्या की है? Will my friends here speak up for me for 20 crore Indians, क्या मेरे दोस्त मेरे लिए बोलेंगे, उन 20 करोड़ लोगों के लिए बोलेंगे? मेरे शब्द नहीं है, शब्द चुक गए, भावनाएं इस तरह से मेरे शब्द के ऊपर हावी हो गई कि मुझे समझ में नहीं आ रहा। मैं कई बार इन भावनाओं को समझता हूं, इसको फील करता हूं, इसलिए ऐसी बातें मैं अपने वीडियो में अक्सर जब कोई bjp का नेता और कोई भी नफरती लोग ऐसी हेट स्पीच या इस तरह की बातें करते हैं तो मैं प्रतिक्रिया देता हूं, तल्खी आक्रोश भी दिखता है। लेकिन एक संजीदा महिला, एक शिक्षाविद, जिनके हस्बैंड इरफान हबीब साहब अच्छे खासे हिस्टोरियन हैं, वो इरफान हबीब एक अलीगढ़ में रहते हैं, सीनियर, वो नहीं, वो दूसरे, इन्होंने भी राष्ट्रवाद पर, भगत सिंह पर कई किताबें लिखी हैं और मैं व्यक्तिगत तौर पर दोनों को जानता हूं। अगर उनकी तकलीफ इन शब्दों में रिफ्लेक्ट हो रही है, क्योंकि देश का कोई भी मुसलमान फिर वैसे ही सोचेगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने तो उन्हें घुसपैठिया कह दिया, क्योंकि उन्होंने घुसपैठिए को जनरलाइज किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले कहकर पूरे मुसलमान समाज को, पूरी मुस्लिम जमात को, पूरे कौम को, पूरे उस धर्म से जुड़े हुए लोगों को जनरलाइज किया है। तो आतिया जैदी ने कहा कि मेरे दो बच्चे हैं और मैंने उनकी अप-, ऐसी अपब्रिंगिंग की है, उनका कंट्रीब्यूशन उनके परिवार का, तीन पीढ़ियों का इस देश के लिए है, तो उनकी तकलीफ मैं समझ सकता हूं। मैं यही कहूंगा अतिया आपा की करोड़ों लोग इस देश में हैं, सॉरी सॉरी, तो सोचिएगा जरा कि क्या हो रहा है इस देश में। मैं इतना ही कहूंगा अतिया आपा कि परेशान मत होइए, इस देश में हम जैसे करोड़ों लोग हैं, करोड़ों लोग जो सोच की नुमाइंदगी नहीं करते हैं, जिस, जिस सोच की नुमाइंदगी bjp नेता करते हैं, या जिस सोच के सबसे बड़े नुमाइंदे आज की तारीख में प्रधानमंत्री मोदी हैं, जिन्होंने ऐसी बात कर दी।
करोड़ों लोग इस देश में ऐसे हैं जो मोदी जी की तरह नहीं सोचते, जो हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबको इस देश का नागरिक मानते हुए सर्वधर्म समभाव वाली मानसिकता के। अगर ये सच नहीं होता तो मोदी जी की पार्टी को 2019 में सैंतीस फीसदी वोट मिले, एनडीए को जोड़ लें तो तैंतालीस चौवालीस फीसदी, इस बार अधिकतम मान लीजिए हो जाए तो चौवालीस पैंतालीस फीसदी, तो भी पचपन फीसदी मतदाताओं ने जो वोट नहीं दिया वो bjp को नहीं दिया। इसका मतलब देश की बड़ी आबादी, आधे से ज्यादा बड़ी आबादी प्रधानमंत्री मोदी के इस तरह के विचार से इत्तेफाक नहीं रखती है आप। और जिन्होंने वोट दिया होगा और दिया है और देंगे, उनमें से भी बहुत सारे लोग होंगे जो इससे इत्तेफाक नहीं रखते होंगे और नहीं रखेंगे। हमें उम्मीद है कि उनके भीतर भी दिल और दिमाग होगा और एक बार ठंडे दिमाग से सोचेंगे कि क्या आपके पड़ोस में, आपके अगल-बगल में, या आपके स्कूल में, आपके कॉलेज में, आपके गली में, आपके मोहल्ले में, आपके अपार्टमेंट में, आपकी सोसाइटी में जो मुस्लिम रहता है, जो मुसलमान रहते हैं, या ऐसे मुस्लिम जिनके साथ आप पले बढ़े, स्कूल में, कॉलेज में, आपकी परवरिश पड़ोस में हुई, आपका दोस्त हो सकता है, आपका हम प्याला हम निवाला हो सकता है, आप उसके त्योहार में गए होंगे, ईद बकरीद में, वो आपके घर आया होगा होली दिवाली में, क्या वो घुसपैठिया है क्योंकि वो मुस्लिम है? कभी ऐसे सोचते हैं? मुझे लगता है करोड़ों लोग जिन्होंने bjp को वोट दिया है और देंगे भी शायद, वो भी शायद ऐसे नहीं सोचते होंगे। मैं उम्मीद तो करता हूं। इसलिए अतिया आपा, मैं वीडियो का ये हिस्सा आपको एड्रेस करते हुए कह रहा हूं कि मत सोचिए कि आप अकेली हैं और ये दौर भी बीतेगा कभी न कभी। कब बीतेगा, कैसे बीतेगा, किस पर क्या गुजरेगी, किस पर क्या गुजर रही है, इसके बारे में हम लोग आकलन अनुमान ही लगा सकते हैं। लेकिन उम्मीद और हौसला दोनों हम सबको रखना होगा। उन्हें सिर्फ सत्ता चाहिए, किसी भी कीमत पर सत्ता चाहिए। उन्हें सिर्फ कुर्सी से मोहब्बत है, किसी भी कीमत पर कुर्सी चाहिए। लोग नफरतों में उलझे, लोगों के भीतर नफरतें इतनी तेजी से प्रगाढ़ हो, नफरत का रंग लोगों के दिलो दिमाग पर इस कदर चढ़े, इस कदर असर दिखाए कि मोदी जी को की ताजपोशी फिर से तीसरी बार हो जाए। इसीलिए मोदी जी ऐसी बात कर रहे हैं। और अतिया आपा, अभी ये शुरुआत हुई है। मुस्लिम लीग से शुरू होकर मटन मछली मुगल से लेकर अभी ये मुसलमानों को घुसपैठिया कहने और ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली जमात तक आए हैं। अभी तो छह दौर का चुनाव बाकी है, बहुत कुछ देखना बाकी है अभी। इसलिए हिम्मत हौसले के साथ उम्मीद ज़रूरी है। तो फिलहाल मैं यही कहूँगा कि हम जैसे करोड़ों लोग आपके साथ हैं।
मैं आपकी मनोदशा को समझ सकता हूं। मैंने आपके इस ट्वीट को जो रात में आपने ग्यारह बजकर संतावन मिनट पर किया है, रात में भी कई बार पढ़ा और सुबह भी पढ़ा। उस पर कुछ लिखने की हिम्मत नहीं हुई मेरी, क्योंकि मुझे ये भी पता था कि मैं अगर कुछ लिखूंगा वहां तो शायद फिर गाली देने वाले बहुत सारे लोग आ जाएंगे। वो खुद को मोदी का परिवार कहने वाले लोग, खुद को सनातनी हिंदू कहने वाले लोग, खुद को देश प्रेमी और राष्ट्र प्रेमी कहने वाले लोग, खुद को मोदी का कट्टर समर्थक कहने वाले लोग, वो सब लोग फिर आएंगे और फिर कुछ ऐसी बात मेरे कमेंट के जवाब में कमेंट बॉक्स में लिख जाएंगे जिससे फिर शायद आपको तकलीफ हो। इसलिए मैं आपकी तकलीफ पर कोई और लेयर नहीं चढ़ाना चाहता था अतिया आपा, इसलिए मैंने जवाब नहीं दिया। लेकिन मुझे लगा इस वीडियो में इसका जिक्र करना ज़रूरी है और आप सबसे कि अगर आप भारत के संवेदनशील नागरिक हैं, आपके भीतर संवेदना है, आपके भीतर इंसानियत है, आपके भीतर मानवता का संचार हो रहा है, तो सोचिएगा किस तरह की राजनीति हो रही है। एक तरफ मोदी जी का वो बयान और एक तरफ अतिया आपा को, अतिया जैदी को, देश के उन 20 करोड़ मुसलमानों की एक प्रतिनिधि के तौर पर उनकी बात को सुनिए, समझिए, शायद आपको कुछ समझ में आए। जब कोई अनंत हेगड़े या कोई गिरिराज सिंह या कोई साध्वी प्रज्ञा या कोई और कोई ऐसे बहुत सारे फ्रिंज एलिमेंट ऐसे बयान देते हैं तो बचाव भी किया जाता है, bjp पल्ला भी झाड़ लेती है कि तो फ्रिंज एलिमेंट। कोई प्रज्ञा ठाकुर बोलती है, प्रधानमंत्री बोलते हैं दिल से माफ नहीं करूंगा जब गांधी और गोडसे पर बयान देती हैं। लेकिन जब प्रधानमंत्री खुद कहते हैं, जब खुद पूरी जमात को कहते हैं कि घुसपैठिए, ये ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले हैं, प्रधानमंत्री जब कहते हैं कपड़ों से लोग पहचाने जा रहे हैं, अभी तो शमशान कब्रिस्तान तक आना है उनको, ये सब बयान सुने हैं ना हमने, मोदी जी की जुबान से निकले ये बयान है ना, यूपी चुनाव शायद 2017 के वक्त। तो फिर क्यों कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास? बंद कीजिए चोचलेबाजी, बंद कीजिए ढकोसले। ऐसे भी वो सब दिखावा है, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और होते हैं। वो दांत हमने देखे हैं प्रधानमंत्री मोदी जी आपके, और वो दांत आप बार बार दिखाते हैं ऐसी बातें कहकर। अभी तो दूसरा दौर ही चुनाव का है, अभी तो अगर दूसरे दौर को गिन लें तो छह दौर बाकी है। पहले इतनी हताशा, पहले दौर के चुनाव के बाद इतनी हताशा, मुस्लिम लीग से शुरू हुए मटन मछली मुगल से हो, होते हुए आप पूरी कौम को, पूरी जमात को, एक 20 करोड़ की आबादी को जो सदियों से इस देश में रह रही है, जिसका कंट्रीब्यूशन इस देश में किसी दूसरे जमात या दूसरे धर्म से कम नहीं है। सेना से लेकर हर क्षेत्र में देख लीजिए कंट्रीब्यूशन। अभी क्या हुआ, यूपीएससी के नतीजे आए, मुझे नंबर ठीक से याद नहीं, लगभग 50 उसमें मुस्लिम समाज के युवाओं ने यूपीएससी में स्थान पाया है, 50 या उससे ज्यादा, मुझे नंबर याद नहीं है। वो क्या करेंगे? देश की सेवा ही तो करेंगे। और इस पर मैं क्या बताऊं विस्तार से, आप भी समझते हैं। और आपकी पार्टी में प्रधानमंत्री जी मुख्तार अब्बास नकवी और शहनाज हुसैन, शाहनवाज हुसैन और भी कुछ लोग हैं, वो सब भी घुसपैठिए हैं, वो सब भी 4 बच्चे पैदा करने वाले हैं। वैसे 4 बच्चे पैदा करने वाले bjp में, ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले bjp में सांसद और मंत्री भी हैं। लेकिन चलिए, मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा तो नफरत का है, मुद्दा तो एक धर्म को टारगेट करने का, और मुद्दा हिंदू मुसलमान करके चुनाव में आपको अपनी ज़मीन जो आपको हिलती हुई, डगमगाती हुई, खोती हुई दिख रही है, उसे हासिल करने का। हो सकता है आपको 400 पार के आंकड़े आपने नारे दिए हैं, हो सकता है एक बार फिर आपकी सरकार बन जाए, हो सकता है, मुमकिन है कि आपको 272 से ज़्यादा सीटें आ जाए जितनी सरकार बनाने के लिए चाहिए। और मुमकिन यह भी है कि आपको झटका लगे, क्योंकि आपको झटकों का डर है, इसलिए आप उस डर को पाटने के लिए आप नफरत की ऊपर से तख्ती लगा रहे हैं। अगर ये ना होता तो जो आप कहते रहे प्रधानमंत्री मोदी जी 140 करोड़ लोग मेरे परिवार हैं, तो उससे भटकने में और उससे ये मुसलमान तक आने में आपको बस कुछ हफ्तों के वक्त लगे। चलिए फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, बहुत कुछ है कहने को। नमस्कार।